डियर स्टूडेंट्स, हम GK सब्जेक्ट में अब तक जो लास्ट चैप्टर था जो आपने पढ़ा होम्स ऑफ प्रीमियर्स, और अब हम पढ़ेंगे new subject the founding fathers. अब देखें, अपनी नोटबुक निकालें आप, अपनी टेक्स्ट बुक GK की और नोटबुक भी निकाल के रखें। और टेक्स्ट बुक, टेक्स्ट बुक में आप देखिए पेज नंबर 24 में the founding fathers. The founding fathers का मतलब होता है यहाँ पर किसी कंट्री के लिए क्या कहा गया, यानी कि जो देश हैं उनको फाउंड करने वाले, यानी कि उनको, उनकी खोज करने वाले, उनको तैयार करने वाले, उस एक देश को बनाने वाले लोग, यानी कि जैसे इंडिया में कहा जाता है राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, तो एक उनको एक पिता का दर्जा दिया गया है, एक देश के पिता का दर्जा दिया गया है। इसी तरीके से यहाँ भी आज हम बहुत से देशों के बारे में जानेंगे कि किस देश का किसे फादर कहा जाता है, यानी कि जनक, किसी देश के जनक, किसी देश को बनाने वाले लोग। ठीक है, तो आप देखें यहाँ लिखा है founding fathers are men who are credited for establishing nation, यानी कि फाउंडिंग फादर्स उन लोगों को कहा गया है, उन लोगों को इसका श्रेय दिया गया है, क्रेडिटेड यानी कि उनको श्रेय जाता है जो जिन्होंने किसी देश को इस्टेब्लिश किया है। इस्टेब्लिशिंग नेशन, नेशन मतलब देश, किसी देश को इस्टेब्लिश किया है, उन लोगों को फाउंडिंग फादर्स कहा जाता है। Match the countries to their founding fathers. अब देखिए यहाँ कुछ देशों के नाम दिए गए हैं और यहाँ कुछ लोगों के नाम दिए गए हैं, तो हमने मैच करना है कि किस देश का फादर किसे कहा जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले तो कुछ आपके लिए जैसे ये पिक्चर दी गई है और इसके बारे में बता दिया गया है। किंग इद्रिस अल सनूसी, अब ये नाम है, ये किंग, किंग का मतलब राजा है, इद्रिस अल सनूसी ये नाम है किसी का, was the first and the only king of Libya. Libya एक देश है जिसके एक ही राजा हुए हैं अभी तक और उनका नाम है इद्रिस अल सनूसी। अब राजा के बाद उसके बाद एक शासक वहाँ फिर आए, ठीक है। अब वो शासक कौन थे वो आप नेक्स्ट, अ, जो चैप्टर होगा या, अ, जो आपका नेक्स्ट सब्जेक्ट होगा उसमें आप पढ़ेंगे।
तो उसके बाद कोई वहाँ पर राजा नहीं हुआ, उसके बाद जो है वहाँ के प्रेसिडेंट हुए हैं, वहाँ के जो राष्ट्रपति हुए हैं वो। और इसके बाद आप देखें ये नेक्स्ट पिक्चर, अहमद शाह दुर्रानी। ये जो पिक्चर है ये किसकी है? अहमद शाह दुर्रानी की। Unified the Afghan tribes and founded Afghanistan in 1747। ये जो अहमद शाह दुर्रानी है, इन्होंने अफ़गानिस्तान और उसमें रहने वाले लोगों की खोज की, यानी कि यहाँ पर कौन लोग रहते हैं, यहाँ पे कौन सी जनजाति रहती है। ट्राइब्स का मतलब जो वहाँ पे कई हज़ार साल से रहने वाले लोग हैं, तो उनको पहचान दी गई, उनको अफ़गान कहा गया और उस देश को अफ़गानिस्तान कहा गया। और ये उन्होंने कब इसकी खोज की? सत्रह सौ सैंतालीस में, 1747 में अहमद शाह दुर्रानी ने अफ़गानिस्तान की खोज की। ठीक है, अब देखें सबसे लास्ट में, अब आप देखें एक पिक्चर बनी हुई है, एम्पेरर जिमू। एम्पेरर जिमू यानी कि जिमू एक शासक थे, was the first emperor of Japan, यानी कि जापान जो देश है उसके जो पहले शासक हुए हैं वो कौन हुए हैं? जिमू, एम्पेरर जिमू। अब देखिए ये जो लास्ट पिक्चर है, किंग अब्दुल अजीज़ अल सऊद, ये इनका नाम है, King Abdul Aziz Al Saud, also known as Ibn Saud. अब इन्हें इब्न सऊद के नाम से भी जाना जाता है। Is the founding father of the kingdom of Saudi Arab, Saudi Arabia. Saudi Arabia भी एक देश है जिसे हम यूएई के नाम से भी जानते हैं। और जैसे आपने दुबई का नाम सुना होगा, तो यहाँ के ये जो राजा थे अभी भी है, ये इनका नाम है किंग अब्दुल अजीज़ अल सऊद। इन्होंने ही सऊदी अरेबिया को एक देश के रूप में बनाया। ठीक है, अब ये जो नाम दिए गए हैं बच्चों, इनके आगे हमने सही क्रम में इनके founding fathers का नाम लिखना है। ठीक है, तो अब देखिए हम किस तरीके से लिखेंगे। आप अपनी नोटबुक निकालिए और उसमें आप लिखेंगे, लेकिन लिखने से पहले आपको जो समझाया जाएगा, जो बताया जाएगा यहाँ पर, वो आपने अच्छे से लर्न करना है। तो देखिए ये कुछ हमने नाम लिखे हैं।
यहाँ पर एक, यहाँ पर सबसे पहले डेट और डे आप लिख देंगे, टाइटल लिख देंगे the founding fathers. एक तरफ आप कंट्रीज़ लिखेंगे, दूसरी तरफ founding fathers. यहाँ कंट्रीज़ के नाम आ जाएंगे और यहाँ उनके founding fathers का नाम आएगा। तो देखिए, जिस तरीके से हमने पहले बताया था आपको कि लीबिया, लीबिया के founding fathers हैं किंग इदरीस अल सनूसी। अफगानिस्तान के हैं Ahmad Shah Durrani. Independent Egypt, independent Egypt, इस इजिप्ट देश के जो founding fathers हैं वो कौन है? साद, साद जगुलाल, साद जगुलाल। ओके, इसकी स्पेलिंग आप देख लीजिएगा और नोटबुक में भी आप अच्छे से लिखिएगा, टेक्स्ट बुक में भी आप अच्छे से देखकर इसे लिखिएगा। घाना, जो घाना एक देश है उसके founding fathers कौन है? क्वामी नुरमाह, क्वामी नुरमाह इसे कहेंगे। आप देख लीजिएगा स्पेलिंग किस तरीके से लिखी गई है, N K R U M A H, ठीक है। केन्या जो देश है उसके founding fathers हैं जोमो केन्याटा, जोमो केन्याटा। और मेडागास्कर, मेडागास्कर देश के founding father हैं king Radama first, king Radama first. South Africa के founding fathers Nelson Mandela, Nelson Mandela ये एक बहुत बड़े फिगर हैं और इन्हें पूरे दुनिया में जाना जाता है। इन्होंने साउथ अफ्रीका की आज़ादी के लिए बहुत बड़ी लड़ाई लड़ी है। ठीक है बच्चों, जैसे हमारे देश में महात्मा गांधी को जाना जाता है, ऐसे ही साउथ अफ्रीका में नेल्सन मंडेला को भी जाना जाता है। बांग्लादेश, बांग्लादेश जो देश है इसके founding fathers हैं शेख मुजीबुर रहमान। भूटान के हैं झाबदुरुंग Ngawang, Zhabdrung Ngawang. Republic of China, Republic of China यानी कि चीन के जो founding father हैं वो हैं सुन यत सेन, सुन यत सेन। और जापान के जिमू, जो अभी बताया गया था आपको, सऊदी अरब अरेबिया के भी अभी founding fathers का नाम बताया गया, ये हैं किंग अब्दुल अजीज़ अल सऊद। तो आप इस प्रकार से अपनी नोटबुक में आपने इसको लिखना है। और इससे आगे आप देखें, पेज नंबर ट्वेंटी फोर तक अभी हम बता रहे हैं आपको। पेज नंबर ट्वेंटी फाइव में जो फिर से कंट्रीज़ दी गई हैं, उनके founding fathers का नाम दिया गया है, वो हम नेक्स्ट एपिसोड में पढ़ेंगे। अभी आपने ये जो वीडियो जो देखा है, इसको आप लर्न कीजिए और अपनी नोटबुक में इसी प्रकार से आप इसे अच्छी सी हैंडराइटिंग में स्पेलिंग बहुत बढ़िया से लिख के इसे लर्न कर, लिख के और लिखने के बाद इसे लर्न आपने करना है। ठीक है।